नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं कि भारत में क्यों बढ़ रहे हैं सांप्रदायिक दंगे। अभी जैसे आपको बार-बार न्यूज़ सुनने को मिल रहा है कि अप्रैल अप्रैल के मंथ में ही मैं बात करूं, यहाँ पर काफ़ी सारे क्लैशेस हमें देखने को मिले हैं दो कम्युनिटीज़ के बीच में। एक एक करके हम उनकी बात करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल, जैसे स्टार्ट हुआ था 2 अप्रैल को, नव वर्ष या कहें कि हिंदू जो नव वर्ष है, नवरात्रि जो शुरू हुए थे, वहां पर 400 से 500 लोग जो हैं 200 से 215 बाइक लेकर एक रैली निकाल रहे थे और हिंदू थे, ये रैली निकाल रहे थे यहाँ पर नए साल के, हिंदू नए साल के ऊपर। और वहां जब वो एक मुस्लिम लोकेलिटी से गुजरे तो उनके ऊपर पथराव वहां होने लग गया। अब वहां के लोकल का कहना है कि ये जब वहां पर जो बाइक्स लेकर आए तो ये स्लोगन यानी कि नारे लगा रहे थे कि टोपी वाला भी जय श्री राम बोलेगा। तो इस तरीके के भाषण वहां पर कहा जा रहा है कि जो ये 200 से 215 बाइक लेकर आए थे लोग, इनके द्वारा ये ऐसी भाषण दिए जा रहे थे या कहें कि ऐसे नारे लगाए जा रहे थे ताकि वहां पर लोग जो थे वो भड़क गए और भड़कने के बाद ये क्लैशेस हमें देखने को मिले थे। और ये बाद में वहां की कंडीशन आप देखेंगे कि जब क्लैशेस हुए तो आगजनी हुई, काफ़ी सारी दुकानों को जला दिया गया। ये 2 अप्रैल को हुआ, नवरात्रि जब शुरू हुए थे। अब यहाँ पर जब ये हालात हुए, आपको पता है कि नत्रेश शर्मा करके एक कांस्टेबल थे, वो काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में आए। काफ़ी लोगों ने उनकी इमेज को अपने ट्विटर हैंडल पर शेयर भी किया था और कांस्टेबल से उन्हें हेड कांस्टेबल राजस्थान के सीएम ने उन्हें प्रमोट कर दिया क्योंकि उन्होंने बहुत बहादुरी का काम किया था। उन्होंने ना कोई धर्म देखा, एक उनका जो ड्यूटी है कि किसी को बचाना है तो उन्होंने वो बड़ी ईमानदारी से वो निभाई है। फिर इसके बाद हमें देखने को मिलता है 11 अप्रैल को मध्य प्रदेश में खरगोन में, खरगोन क्षेत्र के अंदर Ram Navami के दिन वहां पर भी पथराव हो जाता है। जब रैली निकाल रहे होते हैं, जब मुस्लिम एरिया से निकलते हैं तो वहां पर उनके ऊपर पथराव हो जाता है। यहाँ पर जब पथराव होता है तो इसके खिलाफ कार्रवाई भी की जाती है, ऐसा नहीं कि कार्रवाई नहीं की गई है। फिलहाल राजस्थान में तो ये कहा गया कि हमने मीटिंग बिठाई है, अब हम इन्वेस्टिगेशन करेंगे। यहाँ पर तुरंत कार्रवाई कर दी जाती है और देखने को मिलता है कि यहाँ पर जो खरगोन में तो हुआ ही हुआ, खरगोन से लगभग 60 किलोमीटर आगे भी ये दंगे जो है वो भड़क गए थे। और आप यहाँ पर देखेंगे तो काफ़ी सारी वीडियोस जो हैं वो ट्विटर के ऊपर भी ट्रेंड कर रही थी कि यहाँ मंदिरों के ऊपर पथराव हो रहे थे, या फिर यहाँ पर आप देखेंगे कि काफ़ी सारी ऐसी वीडियोस हमें ट्विटर के ऊपर भी देखने मिली थी या Trending में भी थी, जहाँ पर पथराव हो रहा था। बार बार लोग जो हैं वो बहुत गलत यहाँ पर भाषा का यूज़ करते हुए हमें मिलेंगे। और जब ये हुआ, इसके बाद गवर्नमेंट ने एक्शन लिया और एक्शन लेने के बाद कहा गया कि जिन्होंने पत्थर बरसाए हैं उनके पत, उनके घर भी पत्थर कर दिए जाएंगे। ऐसे भाषण जो है वो खुद पॉलिटिकल पॉलिटिशियन के द्वारा दिए गए और यहाँ पर बुलडोजर या फिर जेसीबी चला दी गई।
उन लोगों के घर पे जिन्होंने इस क्लैश के अंदर या फिर जो इंसिडेंट है, ये जो Communal Riots हैं यहाँ पर जिनमें भाग लिया था, आपको देखने को मिलेगा। काफ़ी सारी दुकानें जो हैं उनको तोड़ा गया, काफ़ी सारी जो मकान हैं उनको भी तोड़ा गया यहाँ पर, आप मतलब देख भी सकते हैं। ये एमपी की है, खरगोन जिले की जो इमेज है। इसके अलावा फिर Ram Navami के बाद आगे बात करें, Ram Navami के दिन ही मैं बात करूंगा, जेएनयू में एबीपी और लेफ्ट विंग के जो स्टूडेंट हैं इनके बीच में क्लैश हो जाता है। यहाँ पर एबीपी के द्वारा कहना था कि हम Ram Navami के दिन यज्ञ की उन्होंने यज्ञ आयोजित किया था, यज्ञ करने वाले थे, लेकिन यहाँ पर लेफ्टिस्ट के द्वारा लेफ्टिस्ट के द्वारा जो लेफ्ट स्टूडेंट है, लेफ्ट विंग के जो स्टूडेंट है, देखिए विचारधाराओं की लड़ाइयाँ हैं यहाँ पर एक तरीके से देखने को मिल रहा है, राइट विंग और लेफ्ट विंग। अगर आपने द कश्मीर फाइल्स मूवी देखी है तो वहाँ पर एक विचारधारा की बात की जाती है कि आज की डेट में कैसे विचारधारा बदल रही है और विचारधारा की एक लड़ाई देखने को मिल रही है। तो राइट विंग लेफ्ट विंग के बीच में बीच में जो ये मुठभेड़ हुई है, कहा गया कि लेफ्ट विंग वालों को मारा गया या फिर राइट विंग वालों ने कहा कि हमें मारा गया है, तो दोनों ही तरफ से यहाँ पर इंजर्ड हुई है। यहाँ जितनी भी चीज़ें आप देखने को मिलेंगी, ये मैं बात कर लूँ Ram Navami की या फिर मैं बात कर लूँ नवरात्रि की, तो इसमें सबसे ज़्यादा हर्ट आपको कौन मिलेगा? यहाँ पर सबसे ज़्यादा हर्ट या जिन इंजर्ड हुए हैं वो पुलिस मैन हुए हैं। ऐसा नहीं है कि आप सोचेंगे सीवी जो सिटीजन है वो वो मतलब कि जो आम लोग हैं वो यहाँ पर इंजर्ड हुए हैं, उनसे कहीं ज़्यादा जो है वो पुलिस मैन यहाँ पर आपको जख्मी मिलेंगे। इसके बाद जब Ram Navami होती है, Ram Navami के बाद अभी हाल ही फिलहाल की बात है, Hanuman Jayanti के दिन Jahangirpuri में, दिल्ली के Jahangirpuri में सांप्रदायिक दंगे भड़क जाते हैं। कहा गया कि यहाँ पर काफ़ी सारी रैली निकाली गई Jahangirpuri में से, लेकिन एक रैली जब ऐसी आई वहाँ पर उस रैली के ऊपर पथराव हो गए थे। अब पथराव होने के बाद काफ़ी ज़्यादा जो माहौल है वो टेंस हो गया था। और यहाँ अभी जैसे कि अपडेट है न्यूज़ कि चौदह लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है, उनकी पहचान कर ली गई है, उनके ऊपर काफ़ी सारे सैंक्शन लगाए गए हैं, 147, 148, 149, ये सारे काफ़ी सारे सेक्शन मैंने यहाँ पर आपके सामने लेकर आया हूँ। ये लगाए गए हैं उन लोगों के ऊपर जहाँ पर पहचान की गई है। और आप अगर ये वीडियो देखेंगे तो काफ़ी ज़्यादा एक डिस्टर्ब करने वाली वीडियो है, जिसके अंदर हाथों में तलवार लेकर नारे लगाए जा रहे हैं, पुलिस यहाँ पर खड़ी है और उनके सामने ही हथियार ले लेकर नारे लग रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें दिखाती हैं कि कहीं ना कहीं ये चीज़ें जो हमारे देश की जो एक हारमोनी है उसको बिगाड़ने का काम हो रहा है। ये सब चीज़ें हो क्यों रही हैं? दरअसल इसके ऊपर अगर आप बात करें तो एक डिबेट का इशू है कि हिंदू मुस्लिम यहाँ पर अगर आप बात करें कि क्या अभी से हो रहा है या फिर बहुत टाइम पहले से, इसके दो मत निकल के आते हैं। काफ़ी सारे लोग कहते हैं कि जो ब्रिटिशर जब यहाँ पर हुआ करते तो उन्होंने डिवाइड एंड रूल की नीति अपनाई, उसके बाद ये चीज़ें बढ़ने लग गई थी। फिर अगर उससे पहले की बात करें, काफ़ी कह रहे हैं कि 200 साल पहले भी महाराणा प्रताप के टाइम की बात करते हैं, वहां से हिंदू मुस्लिम बढ़ने लगे थे। या फिर ये सारी चीज़ें डिबेटेबल हैं कि ये शुरुआत कब होती है। कुछ हिस्टोरियंस का मानना है कि जो हिंदुस्तान है, जो इंडिया है, यहाँ पर सिर्फ हिंदू ही थे।
हिंदुओं का जो ये लैंड था बाद में, या जो Muslim है वो फॉरेनर्स हैं, या फिर उनको कन्वर्ट कर दिया गया। ये विचारधाराएं यहाँ पर निकल कर आती हैं। खैर इसका तो कोई अंत नहीं है, लेकिन अभी क्या कर सकते हैं, अभी ये है कि इतनी जितनी भी चीज़ें हो रही हैं आपको सोच समझ कर चीज़ों को करना चाहिए। किसी भी ऐसी चीज़, ऐसी गतिविधि में नहीं आना चाहिए कि जिससे आपकी लाइफ खराब हो जाए, जिससे देश की छवि खराब हो जाए। और आप देखेंगे जितने भी ये इंसिडेंट हैं उसमें कहीं ना कहीं पब्लिक प्रॉपर्टी का नुकसान हो रहा है, आम जनता परेशान हो रही है और सबसे ज़्यादा पुलिस मैन यहाँ पर घायल हो रहे हैं। दिल्ली के अंदर अगर मैं बात करूं, सात लोग अगर घायल हुए हैं तो सात लोगों में से छह लोग जो हैं वो पुलिसमैन थे। तो आप देखें जो वहां पर रक्षा करने या फिर कंट्रोल करने आए हुए हैं सिचुएशन, उन्हीं को ही इंजर किया जा रहा है। तो उम्मीद करता हूं कि ये चीजें आपको समझ में आ रही होंगी और हम इस चीज को रोक सकते हैं बहुत सोच समझकर चीजों को कर कर। किसी भी फेक न्यूज के ऊपर यकीन मत करो, किसी भी रूमर को मत फैलाओ, हमें उसकी पुष्टि करनी चाहिए। कुछ भी ऐसी चीजें हो रही हैं, आपको लगता है कि हमारा रिलीजियस इससे हर्ट हो रहा है, तो बेशक आप अपने मतलब कि संविधान ने आपको अधिकार दिए हैं, लेकिन वो लीगली हैं, इलीगली नहीं है वहां पर। तो ये चीजें आपको ध्यान रखनी होगी। क्लियर? तो उम्मीद करता हूँ सारी चीजें आपको समझ में आ गई होंगी। तो वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और शेयर कर सकते हैं वीडियो को, साथ ही साथ चैनल को भी। इस वीडियो से रिलेटेड पीडीएफ भी आप लोगों को प्रोवाइड करवा दी जाएगी। टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching this video.